नमस्ते दोस्तो देखिए एक नया पैरदान की डिजाइन लेकर आई हूँ मैं दू कलर में यह तो आज मैं यह बना के बताऊंगे कि कैसे बनेंगे मैंने 28 फंदे से बनाए हैं 28 फंदे के आपको बताऊंगे देखिए उल्टी से भी कितनी सफाई से मैं बनाई हूँ धागा मैं साथ साथ लेकर चली हूँ ताकि कोई पड़े सानी ना हो और देखिए कितना प्यारा लग रहा है यह तो आए मैं शुरू करती हूँ मैंने फंदे इसमें डाल लखे हैं देखिए इसमें 28 फंदे हैं एक, दो, तेंग, चार, पांग, छे, साथ, आठ, ना, दस, इगारा, बारा, तेरा, चोड़े, चोड़े देने 28 फंदे हैं तो देखिए मैं इसी कलर से मना के बताऊंगी जिससे मैं पनाई हूँ तो मैं आधे-आधे फंदे बुन लोंगी दो कलरों से इस तरह से उल्टी-उल्टी केंग, चार, पांच, छे, साथ, आठ, ना, दस, एगारा, बारा, तेरा, ये, चोड़े पंदे हो गाएं अब मैं 14 पंदे सफेज से बनाऊंगी यहीं से मैं धागा लगा दूँगी इस तरह से तो 14 पंदे ये वाले निकाल ले रही हूं मैंने लगा ली और जो जैसे कलर हैं उसे कलर से हमें ये सीडी सैट बनाने हैं पहला फंदा हमें उतार लेना है और इसे तरह से उल्ट उल्टी सलाई निकालनी है मैं निकाल लेते हूं फिर बता हूं ये आ गई मैं सेदी सैट से क्या करना है कि मैं दस फंदे ये बारा फंदे मैं निकाल लूँगे ये हरे वाले दस फंदे मैं सफेद से बना लूँगे और बाकी मैं सफेद से बना लूँगे लाश्ट के हम दो फंदे छोड़ देंगे लाश्ट के हम दो फंदे छोड़ देंगे और यहीं से हम वापा साज़ देंगे सेधी साइड से जो जैसा कलर है उसी तरह से बनाना है तो बना लेके देखे फिर सीधी साइड आ गई पहला फंद में उतार ली अब मैं दस फंदे इसमें से बनाओंगे दो पांच छे साथ आठ नो यह तस तो फंदे फिर से हम सफेद कर लेंगे जो मैंने सफेद वराई थी भो हड़े कर लेंगे तो मैंने दो दो फंदे इसमें से ये वाली बनाने है, ये कली हम बनाएंगे, तो हम दो दो फंदे इसमें से लेते जाएंगे, सफेद वाली हम यहां तक लियाएंगे, इस तरह से, और यहां से सफेद में हम दो दो फंदे छोड़ते चले जाएंगे, स्रीधी सैट सो जो जैसा कलर है बैसा ही बनाना है दो फंदे पहले करते हैं दो फंदे अच छोड़ रही है चार हो गए जो कलर जैसा है बैसा ही बनाना है धागा को पीछे करना है पीछे वाले आगे को कुरॉस करके ले लेना है और इसी तरह से जो जैसा कलर है उसी कलर से हमें बनाना है फिर से हड़े आगे हड़े लेना है इसे तरह से हम दो-दो फंदे हरे सफ़द में बदलते रहेंगे और यह डिजाइन बनती रहें फिर से पहला फंद हम उतार लेंगे और एक-एक बना लेंगे हम 20 फंदे रहेंगे और दो फंदे फिर से हम सफेद करेंगे इस तरह से हम ये दो फंदे सफेद कर लेंगे जो सफेद है उसे हम हड़े कर लेंगे जो सफेद है उसे हड़ा है उसे हम सफेद कर लेंगे देखिए दो फंदे छोड़ेते चार और छे हो गया देखिए फिर आगई में सीधी से फंदा उतार लेना है और एके करके उल्टे बना लेना है दो फंदे हम सफेद कर लेंगे इसता सफंदा लेंगे और ये जो सफेद होगे है और जो सफेद है उसे हम हड़ा कर लेंगे इस तरह से ये कली बनते चले जाए दो दो फंदा हम छोड़ रहे हैं उसे हमें छोड़ना है देखिए कर लेंगे पीछे करके पीछे वाले आगे आगे वाले पीछे जो जैसा कलर है इसी कलर से हम बनाएंगे अब ये चार फंदे बच गए है इसे भी हमें कली में तयार करना है तो मैं चार बना लेती हूं फिर मैं आपको दिखाते हूं एक रहे गए हैं तो इसे हम कैसे बनाएंगे ये हम मैं बता देते हूं ये धगा आगे किये पहला फंदा फिर हम चड़ा देंगे और वापिस इस तरह से हम सफेद कर लेंगे इसे तो ये लाश्ट का फंदा था ये बन गया जो सफेद है उसे हमें हरा कर लेना है जो हडा है वो से हमें सफेद कर लेना है ध्यान से दिखेएगा ये लाश्ट हापकली बन गई है लाश्ट सराई है अब क्या करना है यहां दो फंदे जो छूट रहे हैं मैं इसे एक फंदे बुन लोंगे एक ही फंदे इसमें रहने दूंगे क्योंकि इधा से देखे ये जो डिजाइन बनी है ये जोईन बनी रहेगी अगर हम दो छोड़ देते हैं तो यहां गयर बन जाएगी इसलिए हम यहां एक ही फंदे बनाएंगे और वो फंदे को हम उतार लेंगे इस तरह से उतार के और यह तेम फंदे बनाना जो जैसा कलर है उसी कलर से हमें बनाना है देखे लिए कर दो कर दो कर दो कर दो इसकी हाप कली तयार हो गई है, यह बादे, यह हाप बन गई है, अब आधी और हमें बनाने है, अब कैसे बनाने है, अब क्या करना है, बढ़ागा पारू, और आगे कर लिए, अब जो सफेद है, उसे हमें हडा बनाओंगे, अब यह कली जो आधी बनी है, आधी उससे बनाने कर देखिए जो सफेद है उसे हमें हरा करना है और जो हरा है उसे सफेद करें तो इसी तरह से हम यह कली तयार करेंगे यह मैंने दो फंदे जो एक फंदे छोड़े थे और एक फंदे बनाये थे यह दूनों हम बना लेंगे और यहीं से हम लॉड़ जाएंगे जो जैसा कलर है वैसे ही बनाना है इसमें कि देखिए मैं से मौल्टी साइड नाले अब क्या करना है अब मुझे यह दो फंदे तो मैंने बना ली यह दो फंदे जो सफेद इसे भी हम थारा बना लेंगे अब इस तरह से हम फ्राटर वाल करेंगे दो दो फंदे और ये जो लास्ट के दो दो फंदे मैंने छोड़े हैं वो दो दो फंदे हम बना लेंगे जिस तरह से मैंने सफेद वाली हरे किये हैं हरे वाले सफेद किये उसी तरह से हमें बनाना है और ये दुदो फंदे हम लेंगे तो बीच में गैप ना आए इसलिए हम यहां से फंदे उठा के फट लोकाई कर लेंगे और ये फंदे अकेला बना लें फिर हम यहीं से लट जाने गी देखे फिर आ गई मैं उटी से आप क्या करना है मैं चाड बनाई थी आप छे बना लूँगी यह दो सफेद जो है इसे भी हरा हम कर लेंगे यह हरी है इसे हम सफेद कर लेंगे इसी तरह से यह कली फिर तयार हो जाए कर लेंगे यह दो दो फंदा मैंने छोड़ी थे इसे हम इस तरह से इसमें भड़के और दो काई कर लेंगे कर लेंगे लाश्ट सलाई में क्या करना है इसे तरह से हम सारे हरे कर लिए जो आधी कली मैं बताई थे आधी कली और पूरी हो गई तो अब हम यह से उल्टे उल्टे सारे बना देंगे यह सारे सफेद वाले हरे हरे हो जाएंगे जो कली बन रहे थे दो दो कलर की अब हो खतम हो गई अब यह हड़े वाले कलर आ गाएं देखिए जिस तरह से इस साइड आधी कली बनी थी आधी कली तो वह हो गई पूरी और यह यह भी हो गई पूरी देखिए अब हमें दूसरी कलर लगाना है तो मैं यह सलाई निकाल लेती हूँ फिर मैं बताऊंगी कि कैसे बनाना है तो फंदे जो बचे रहे हैं उसे हम एक लाश्ट स्लाइमें उठा लेंगे इस तरह से हम इसे बना लेंगे तोड़ी हो गई यह सलाई अब क्या करना है देखिए जो जैसा कलर है ऐसा ही बनाना है लेकिन हमें एक चीज और आपको बताने है मैं उल्टी स्लाई निकाल लेती हूँ यहां तक फिर मैं बताती हूँ देखिए यह कले तो पूरी हो गई यह सीधी सैट से अब हमें दूसरी धागा लगाना है तो उल्टी सैट से लगाऊंगी तो यहां से कैसे बनाने यह देखिए यह हड़े वाले हैं तो मैं दो फंदे बना लूँगी इस तरह से और फिर यह धागा पीछे करके इसको हम साथ साथ लेके चलेंगे तो हम सफीर वाली लगा लेंगे इस तरह से हम धागा पीछे करके सफीर वाली साथ साथ हम लेके चलेंगे दो दो फंदे बनाने के बाद फिर हम सफीर वाली धागा लगा लेंगे अब मैं उल्टी साथ से कैसे बनाना है देखिए पहला फंद हम उंतार के सिधी कर लेंगे इसे फिर चड़ा लेंगे अब हमें सफेद वाली लगाने है यह सफेद अब इहां बनेगी इस तरह से यह रड़ी वाली बना ले अब सफेद वाली बनेगी तो यही से मैं सफेद लगा लोगी इससे बिनावट में सफाई आएगी इस तरह से बना लिए फिर यह धागा हम साथ साथ लेके चलेंगे जिस तरह से मैं सफेद वाली लेके आएगी इससी तरह से यह हरे वाली भी लेके साथ साथ चलेंगे तो इसमें शफाई से बिनावट होगी यह हो गई अब हमें हरे वाले लगाना है तो हरे वाली इस तरह से हम लगा लेंगे दिख्यों कितनी सफाई से बन गई और वैसे धागा यहां से यहां खिसते तो वह थोड़ी अलग दिखाए देते हुआ तो यह एक सलाई हम इस तरह से निकाल लिए अब सीधी साइट से हम जो जैसा कलर है उसी तरह से हम बना लेंगे सफेद है तो सफेद फिर मैं सीधी साइट से आकर बताते हूं कि फिर डिजयन कैसे बनेंगे एक सलाई और मैं बता देती हूं आपको देखिए अब क्या करना है जिस तरह से मैंने हडे वाले को बनाएं कली इस तरह से आप सफेद वाली बनेगी तो अब हडे वाली से हम कली बनाएंगे पहले सफेद वाले से बनाएंगे अब हरे वाले से बनाएंगे तो मैं यहां बाड़ा फंदे बना लूँगी और फिर यहां से स्टार्ट करूँगी दो दो बंदे इस तरह से यह सुरुआत हो गई इस तरह से इकलिक बनना यहां से तयार हो जाएगी और बागी को हम यह फरा बना लेते हैं इस तरह से यह तयार होगी देखें लाष्ट के दो फंदे हम छोड़ देंगे और यहां से मर जाएंगे फिर जो जैसा कलर है जैसे कलर से हमें बनाना है इस तरह से इस तरह से यह कली तयार हो जिस तरह से मैंने यह बना ही उसी तरह से यह तयार हो जाएंगे तो अब्लोग दो समझ में आग्या होगा तो प्लीज कमेंट करके जोगे बताईएगा लाइक करेगा शेर करेगा चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा कितना प्यारा लग रहा है धन्यवारा